हेलो दोस्तों, आज हम बनाएँगे गाजर, हरी मिर्च और अदरक का अचार, जिसे बनाने के लिए यहाँ पे मैंने लिए हैं गाजरें। उसको भी हमने अच्छी तरह से धो के, सुखा के छोटे छोटे पीसीस में कट कर लिया है। ऐसे ही मैंने लिया चौदह पंद्रह मिर्च, उसको भी हमने एक एक कट लगा के बीच में से काट लिया है। और छोटा सा टुकड़ा लिया था अदरक का, उसको भी हमने छोटे छोटे पीसीस में कट कर लिया है। तो यह सर्दियों के सीज़न का स्पेशल गाजर मिर्च का अचार, इंस्टेंट अचार, जिसे हम मिनटों में बनाएँगे। तो इसको बनाने के लिए हमने छोटे छोटे टुकड़ों में तो काट लिया है, अब हम करेंगे इसका मसाला तैयार। तो अचार का मसाला बनाने के लिए यहाँ पे लिए मैंने एक पैन पैन में डालेंगे हम दो चम्मच पीली सरसों। यहाँ पे मैंने पीली सरसों ली है क्योंकि इससे अचार बड़ा टेस्टी बनता है। और एक चम्मच लिए मैंने राई। और साथ में लिए काली मिर्च, पंद्रह बीस दाने हैं इसके। और एक चम्मच साबुत ज़ीरा। इसको हम एक मिनट के लिए हल्की आंच पे रोस्ट कर लेंगे। इससे मसालों की जो है भिन्नी भिन्नी सी खुशबू आनी शुरू हो जाती है। अब साथ में जाएगा इसमें आधा चम्मच मेथी दाना, दो चम्मच सौंफ। और आधा चम्मच अजवाइन। इसको भी हम साथ में इसके रोस्ट कर लेंगे आधे मिनट के लिए। हम मसाले को ठंडा करके हम जार में डाल के इसको मोटा मोटा दरदरा सा ग्राइंड कर लेंगे। ये आ गया हमारा मसाला। अब इसमें ऐड करेंगे हम एक चम्मच धनिया पाउडर। ये मेरे पास ग्राइंड करा हुआ है तो मैं ऐसे ही डाल रही हूँ। अगर आपके पास साबुत हो तो साबुत भी पहले मिला सकते हैं आप। आधा चम्मच कलौंजी, इसको मिक्स कर देंगे हम। अब इसमें जाएगा आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर। इसको मिला के हम मसाले को मिक्स कर लेंगे। यह मसाला आप कहीं भी यूज़ कर सकते हैं, किसी भी अचार में यूज़ किया जा सकता है, अचारी मट्ठी में यूज़ किया जा सकता है। तो यह मसाला हमारा तैयार है।
मेरी वीडियोस अच्छी लगती हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और आपके अपने ही चैनल Anita ki Indian Rasoi को सब्सक्राइब करना मत भूलें।
अब एक पैन में हम सरसों का तेल लेंगे, इसको अच्छी तरह से धुआंधार गर्म करके फिर ठंडा कर लेंगे और उस ठंडे तेल में हम ये गाजर, हरी मिर्च और अदरक मिलाएँगे। और इस गाजर, अदरक, हरी मिर्च को हम गैस पे ऑन करके एक मिनट के लिए इसको पकाएँगे। हमने अच्छी तरह इसको सब्ज़ी की तरह नहीं पकाना, बिल्कुल हल्का सा इसको सॉफ्ट ही करना है। ज़्यादा से ज़्यादा एक मिनट के लिए बस। दो चम्मच नमक
इसको पकाएँगे फिर ऐड।
और साथ में जाएगा हमारा जो हमने इंस्टेंट मसाला बनाया है अपना, अचारी मसाला, वो मिला देंगे हम इसमें तीन चम्मच। बाकी आप स्वाद के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं, अगर ज़रूरत पड़ी तो हम और भी मिला सकते हैं इसमें, लेकिन तीन चम्मच सफिशेंट होएँगे। अब इसको हम मिक्स कर देंगे और हमारा गैस जो है हम बंद कर देंगे। इसको मैंने एक प्लेट में निकाल लिया है। अब इसको अचार को हम ठंडा होने देंगे। फिर हम मिलाएँगे एक चम्मच सिरका, वेनीगर बोलते हैं जिसको। इसमें ऐड कर देंगे। या खट्टेपन के लिए ज़रूरी होता है और इससे जो है अचार भी ख़राब नहीं होता हमारा, उसकी शेल्फ लाइफ बढ़ जाती है। आप इसको जैसे मर्ज़ी स्टोर करके दो तीन महीने तक खा सकते हैं, चाहे फ्रिज में रख दे तो बिल्कुल भी अचार हमारा ये ख़राब नहीं होगा। सर्दियों के सीज़न में गाजर तो आम ही आती है तो जब मर्ज़ी हम यह अचार बना के इसको खा सकते हैं। इसको एक कंटेनर में डाल के इसको अच्छी तरह से बंद करके स्टोर करके आप फ्रिज में भी रख सकते हैं, चाहे बाहर भी पड़ा रहे या अचार बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता। इसको बनाएँ और अचारी मसाला बना के रखें, किसी भी अचार में डालें तो ये अचार हमारा तैयार है। तो आपको मेरी वीडियो कैसी लगी हो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। तो मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ।